है। एक सीक्रेट मैं आपको और बताती हूँ, अगर आप एक ही तरीके के products. Hello guys and welcome back to my channel. मैं हूँ Surabhi, Indian girl in Europe. आज जो टॉपिक है वो बहुत इन्फॉर्मेटिव, बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत अच्छा वीडियो होगा आप लोगों के लिए जो यहाँ पर रह रहे हैं उनके लिए तो ऑफ कोर्स, क्योंकि मैं आपको बहुत अच्छा सोल्यूशन बताने वाली हूँ एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम का। और दूसरी चीज़ वो जो लोग इंडिया में बैठे हैं उनको मैं ये बताऊँगी कि Germany में हर चीज़ की कितने वैरायटीज़ होती हैं। और आज मैं टाइटल देख के आपको जैसा समझ में आ रहा है कि मैं Germany के बारे में आज आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन लेके आई हूँ जिसमें आपको पता चलेगा कि Germany में हर चीज़ के कितने सारे ऑप्शन हैं। आज जो है वो मैं स्पेसिफिक skincare, हेयर उसके बारे में बताऊंगी और आपको बहुत ज़्यादा शॉकिंग लगेगा क्योंकि आपको जब मैं प्राइसिंग बताऊंगी ना कि कितने से स्टार्ट होता है एंड कितने तक जाता है तो आप शॉक हो जाओगे। और जब आप ऑप्शंस देखोगे तो आपको लगेगा यार इतने सारे ऑप्शंस। और कभी-कभी जब हम इंडियंस यहाँ पर आते हैं, आइडेंटिफाई करना कि कौन सा राइट प्रोडक्ट है वो बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है। बहुत सारे रीजंस होते हैं क्योंकि हमारी स्किन टाइप अलग होते हैं, हमारा हेयर टाइप अलग होता है। यहाँ लोगों के बहुत थिन हेयर्स होते हैं, हम लोगों के हेयर टाइप बहुत डिफरेंट होते हैं, हमारा स्किन टाइप बहुत डिफरेंट होता है। तो कुछ चीज़ें जो मैंने इतने टाइम में खुद के एक्सपीरियंस से मुझे पता चला वो मैं आपको बताऊंगी। आज मैं आपको स्पेसिफिक हेयर के बारे में भी बताऊंगी क्योंकि सब लोग मुझसे पूछते रहते हैं यार आप हेयर ड्राई नहीं होते क्या, आप क्या लगाते हो, तो उसके बारे में भी बताऊंगी। स्टार्ट करते हैं वीडियो। स्टार्ट करने से पहले एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताना चाहती हूँ मैं आपको Germany के बारे में, जो कि ऑफ कोर्स स्किन से रिलेटेड है। वो ये है कि यहाँ पर वाइटनिंग कोई क्रीम ही नहीं आती है। तो इन केस अगर आप यहाँ पर आए हो और आप सर्च करने जा रहे हो, यहाँ पर जो तीन कॉस्मेटिक शॉप्स हैं जो बहुत ज़्यादा फेमस हैं, जैसे डीएम, म्यूलर और रोज़मान, अगर आप वहाँ पर जाओगे तो आपको वाइटनिंग क्रीम जो है वो एक भी नहीं मिलेगी, जो ऑफ कोर्स हम लोगों के लिए शॉकिंग होता है क्योंकि हमारी हर एक क्रीम फेयर एंड लवली से लेकर मामा अर्थ, मुझे नहीं पता वाइटनिंग देती है या नहीं, हर एक चीज़ में वो जो वाइटनिंग फैक्टर जो होता है ना वो ज़रूर होता है। तो ये फैक्ट है Germany का, तो मैंने सोचा आप लोगों को बताया जाए। आ, तो स्टार्ट करते हैं हम लोग वीडियो। जैसा कि मैंने आपको बताया कि तीन कॉस्मेटिक्स चेन है जहाँ पर मैं भी जाती हूँ, जैसे रोज़मान हुआ, म्यूलर हुआ और डीएम हुआ। म्यूलर में जो है वो बहुत ज़्यादा ऑप्शंस होते हैं, वेयर एज डीएम और जो रोज़मान होते हैं उसमें थोड़े कम ऑप्शंस होते हैं। फिर यहाँ पर और भी कॉस्मेटिक्स, मेकअप, हेयर एंड उसकी शॉप्स होती हैं, आप वहाँ पर भी जा सकते हो। मैं जनरली डीएम सबसे ज़्यादा प्रेफर करती हूँ, उसके बाद म्यूलर एंड then रोज़मान। इसके अलावा बहुत सारी वेबसाइट्स होती हैं, अगर मुझे कुछ स्पेसिफिक ख़रीदना होता है तो मैं वहाँ से जाके ख़रीदती हूँ। तो मैं सबसे पहले आऊँगी बॉडी एंड स्किन पे। तो अगर आप सुपरमार्केट में जा रहे हो या आप ये वाले जो कॉस्मेटिक शॉप्स हैं उसमें जा रहे हो तो you will be shock to see the varieties, कितनी सारी वेराइटीज़ होती हैं। मतलब आपको एक बॉडी वॉश जो है वो पॉइंट फाइव नाइन से स्टार्ट हो जाता है टू कितना भी, एंड पॉइंट फाइव नाइन की यहाँ पर वैल्यू कुछ नहीं होती है। तो मतलब बहुत कम रेट्स में आपके बॉडी वॉशेस, skincare भी, जैसे सनस्क्रीन हो गया, नॉर्मल क्रीम हो गई, वो भी जो है एक दो यूरो से स्टार्ट हो जाती है to unlimited based on brand और बाकी सारी चीज़ें। एक चीज़ और यहाँ पर होती है, different types like vegan vegan products होते हैं, क्रीमी products होते हैं, फिर नाइट के लिए कुछ डिफरेंट चीज़ होती हैं, सुबह के लिए कुछ डिफरेंट चीज़ होती हैं, सनस्क्रीन के भी बहुत डिफरेंट प्रकार होते हैं। तो ये सब चीज़ें देख के ना इंसान जो है वो कंफ्यूज आ जाता है, उसे समझ नहीं आता भाई हम क्या लें। और मैंने तो इतना पैसा बर्बाद किया है ना इसमें, मुझे हर चीज़ देखने में बहुत सुंदर लगती है, ब्रांडिंग यहाँ पर बहुत अच्छी होती है, ले लेके आ जाती थी और कुछ भी जो है वो स्किन पे सूट नहीं करता था क्योंकि स्किन टाइप बहुत डिफरेंट होता था। यहाँ पर एक और बहुत सारी वैरायटी होती है जो होती है फेस पैक्स की। तो अगर आप गए होगे शॉप्स पे तो आपने देखा होगा यहाँ पर मॉइस्चराइजिंग फेस पैक्स जो होते हैं वो बहुत सारे आते हैं और उसमें भी आपको समझ नहीं आता यार कौन सा जो है वो आपके लिए इफ़ेक्टिव है, कौन सा जो है आपके लिए इफ़ेक्टिव नहीं है। तो इन शॉर्ट मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि वैरायटीज़ जो है वो इतनी सारी हैं कि आप चाहे वो मेकअप products हो, skincare हो, हेयर products हो, सब कुछ ऐसे ही स्टार्ट होता है एक यूरो से और डिपेंड ऑन ब्रांड्स जो है वो रेट्स जो हैं वो बढ़ते जाते हैं। तो आपको क्या चूज़ करना चाहिए, वेदर जो चीप products हैं वो अच्छे हैं या एक्सपेंसिव प्रोडक्ट हैं वो अच्छे हैं। तो चीप वर्सेस एक्सपेंसिव में मैं आपको ये बताऊंगी ऐसा कोई फंडा नहीं है। कभी-कभी कुछ जो चीप products होते हैं ना, जो बहुत ही एंट्री प्राइस पॉइंट पे आते हैं, वो भी बहुत अच्छे होते हैं, और कभी-कभी बहुत एक्सपेंसिव products जो होते हैं वो भी इतने अच्छे नहीं होते। तो अब एक एक्सपेंसिव प्रोडक्ट की बात कर रही हूँ जो बहुत अच्छा है, वो मैं यूज़ कर रही हूँ एज ए नाइट क्रीम। ये जो है वो Estee Lauder है और मैं इसे काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ। बहुत अच्छी है क्रीम रात में लगाने के लिए। लोग इसे मैजिक सीरम भी बोलते हैं। एक्चुअली ये मैजिक सीरम है, पर ये बहुत महंगा आता है। तो अगर आप ये इतनी सी बात करो ना तो ये कुछ 80 यूरोज़ के आ, का आता है, 6500 के करीब। आ, इंडिया में भी इतने का ही आता है। तो आप इतने का लेना वैल्यू है या नहीं, तो मैं आपको एक टिप और बता देती हूँ कि आप कहाँ से इसे ख़रीद सकते हो। आप यहाँ पर बहुत सारी आउटलेट स्टोर्स होती हैं, वहाँ जाते जाओगे तो यहाँ इसके ऊपर हमेशा थर्टी परसेंट से फोर्टी परसेंट डिस्काउंट होता है मोस्टली। नहीं तो ज़ालैंडो वगैरह में जो होता है उस पर भी इनके पास जो है वो डिस्काउंट होता है। इनकी खुद की वेबसाइट भी है Estee Lauder dot D E करके, उसमें भी डिस्काउंट होता है। तो हमेशा कोशिश करो कि आपको डिस्काउंट में मिल जाए, क्योंकि अगर आप म्यूलर में भी ये मिलती है, आप जाओगे तो ये आपको एट्टी यूरो से कम की नहीं मिलेगी। और मैंने इसे बीस यूरो में ख़रीदा है, क्योंकि ऑफ कोर्स मैं भी बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव प्रोडक्ट्स जो हैं वो यूज़ नहीं करती, बट लकीली मुझे बहुत अच्छे प्राइस पे मिल गई थी आउटलेट सिटी पे, तो मैंने इसको ख़रीद लिया। इसके बाद ये वाली क्रीम जो कि मॉइस्चराइजिंग क्रीम है। Indian skincare में यहाँ पर ज़्यादातर मैंने देखा है बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन हो जाती है हम लोगों की, क्योंकि ठंड बहुत पड़ती है, मौसम भी बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट होता है एक दिन से दूसरे दिन। तो आपको अपनी स्किन को मॉइस्चराइज करके रखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। उसके लिए ये ऑफ कोर्स ये जो क्रीम है ये भी बहुत सस्ती नहीं आती है, ये भी एक एक्सपेंसिव प्रोडक्ट है, पर वही मैंने जो आपको ट्रिक बताई है वो आप यूज़ कर सकते हो। आप चेक कर सकते हो डिस्काउंट, या कभी आप आसपास की किसी आउटलेट सिटी में जा रहे हो तो वहाँ पर देख सकते हो। अब मैं आपको कुछ अपने सीक्रेट बताती हूँ जो ऑफ कोर्स मेरे सीक्रेट्स हैं और जो टाइम बीइंग मैंने खुद से खोजे हैं। वो ये है कि आपको अपने स्किन को मॉइस्चराइजिंग करने के लिए सिर्फ मॉइस्चराइजिंग क्रीम जो है वो इम्पॉर्टेंट नहीं होती। इसके अलावा आपको अच्छे सिरम्स, स्किन सीरम यूज़ करने चाहिए और कुछ Toner Pads आते हैं स्किन के लिए वो यूज़ करने चाहिए। जैसे ये वाला जो है वो चिया सीड्स का टोनर पैड है, तो जैसे मैं सुबह उठती हूँ तो मैं इससे जो है ये बहुत सारे छोटे-छोटे पैड्स हैं, मैं आपको दिखाती हूँ इस टाइप के, एंड सुबह मैं लगा लेती हूँ और स्किन जो है वो दिन भर बहुत अच्छी दिखती है। सो समथिंग लाइक दैट, जो कि मैंने yesstyle से ऑर्डर करी है। इसकी लिंक जो है मैं आपको डाल दूंगी और आपको डिस्काउंट भी मिलेगा।
इसके अलावा ये ग्रीन सिरम, जो मैंने आपको बोला कि सिरम भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है स्किन पे, तो ये भी मैं सुबह सुबह जैसे ही Facewash करती हूँ उसके बाद ये लगाती हूँ। Facewash के लिए मैं बहुत ज़्यादा जो मॉइस्चराइजिंग Facewash है वो यूज़ करती हूँ। मैं सबके लिंक जो है मैं आपको डाल दूँगी ताकि आपको अगर ये यूज़ करना है तो आप कर सकते हो। इसके अलावा ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जो सिर्फ लड़कियों के लिए स्पेसिफिक नहीं है, तो ये जो है ये एक Black Tea mask है जो बहुत अच्छा है। और मैं आपको इसलिए बता रही हूँ बहुत अच्छा क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि ये देखो ये पूरा ख़त्म हो चुका है। तो दीपक और मैं हम दोनों ही इसे यूज़ करते हैं और ये बहुत मतलब एकदम स्किन पे लग जाता है and you can feel the changes. जब आप वॉश करते हो तो बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट आता है। और ये सारे जो है ना ये कोरियन products हैं, तो कोरियन products हमारी जो Indian skincare है उस पर बहुत अच्छा सूट करते हैं, तो इसलिए मैं ये वाले मंगाती हूँ। अब ये जैसे ही ख़त्म होगा वो मैं दूसरा। तो जो फेस मास्क है ऑफकोर्स यहाँ पर बहुत सारे आते हैं। I am very sure जो यहाँ पर रहते हैं उन्हें नहीं समझ में आता होगा कि यार कौन सा यूज़ करें। ट्राई this, पक्का लिंक छोड़ दूँगी मैं आपको। इसके बाद यहाँ पर आती हैं बहुत सारी हैंड क्रीम्स। हैंड क्रीम्स भी स्टार्ट होती हैं 4.49 से 5 यूरो, 10 यूरो की भी मैंने देखी है, 20 यूरो की भी मैंने देखी है। कौन सी यूज़ करें? तो यार हैंड क्रीम तो मैं स्पेसिफिक नहीं हूँ, जो उनसे भी आपके हाथ को सूट करे और उसकी स्मेल अच्छी हो वो आप यूज़ कर सकते हो। इस टाइम पे मैं ये ह्यूगो बॉस वाली यूज़ कर रही हूँ, पर मैं ये चेंज करती रहती हूँ। इसकी भी बहुत सारी वैरायटी होती है और ये एक मस्ट हैव प्रोडक्ट है। यहाँ पर आपको हाथ जो है वो आपको बहुत ज़्यादा ड्राई लगता है, तो आपको जो भी अच्छा लगता है, आपकी स्मेल जो है आपको अच्छी लगती है, वो आप यूज़ कर सकते हो। अब हम आते हैं अपने बालों के ऊपर। आपने अगर मेरे वीडियोस स्टार्टिंग से अभी तक देख रहे हो तो मैंने पता नहीं कितनी बार अपने बाल जो है वो कटवा चुकी हूँ। फिर बड़े होते हैं, फिर कट हो जाते हैं, फिर बड़े होते हैं, फिर कट हो जाते हैं। प्लस कितनी बार हेयर कलर करा चुकी हूँ। उसके बाद क्या होता है, लोग अगर हेयर कलर नहीं भी कराते हैं तो भी लोगों के बाल यहाँ पर ड्राई हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर पानी में होता है कैल्शियम। उसके बाद आपके हेयर्स जो हैं यहाँ पर वाइट भी होने लगते हैं, जो लोगों ने देखा है। मेरे को अभी तक ऐसा नहीं हुआ है। उसके रीज़न ये है कि मैं सबसे पहले अपने डाइट में जो है वो प्रोटीन लेती हूँ। प्रोटीन जो है वो आपको ग्रो, हेयर ग्रो करने के लिए जो है वो हेल्प करता है। तो मैं रोज़ सुबह स्मूदी पीती हूँ और उसमें होता है बहुत ज़्यादा प्रोटीन, वे प्रोटीन। उसकी वजह से मेरा हेयर ग्रोथ जो है उसमें कोई इशू नहीं आता है, वो आराम से जो है वो बढ़ते रहते हैं। और ड्राइनेस कंट्रोल के लिए और मैं आपको बता रही हूँ, मैंने 1750 से भी ज़्यादा products यूज़ करे, उसके बाद अब मैं ये कुछ products पे स्टिक हुई हूँ। ये जो है ये दो products हैं, ये शैम्पू है, इसी का कंडीशनर भी बहुत अच्छा है जो मैं यूज़ कर चुकी हूँ, ख़त्म हो गया है, पर उसके बाद मैं जो है वो ये अभी यूज़ कर रही हूँ। तो ये एज अ शैम्पू और ये एज अ कंडीशनर, इसका नाम है जॉन फ्राइडा, पेरिस न्यूयॉर्क का है एंड ये रेड रेड कैन. तो ये जो दो products हैं आई थिंक मैंने रोज़मान या म्यूलर से ख़रीदे हैं, जो मैं हेयर्स के लिए यूज़ करती हूँ और मुझे अच्छा वर्क कर रहा है। एक सीक्रेट मैं आपको और बताती हूँ, अगर आप एक ही तरीके के products अपने बालों में यूज़ करते हो ना तो वो वर्क करना छोड़ देते हैं। जैसे लोग बोलते हैं ना कि आप जब एक्सरसाइज करते हो और सेम एक्सरसाइज करते हो तो एक टाइम के बाद बॉडी जो है वो आ, कुछ रिएक्ट नहीं करती है, फिर आपको और इंटेंसिव एक्सरसाइज करनी होती है तब आपकी बॉडी पे असर होता है। सेम जो है वो हेयर का मैंने देखा है, I don't know आप लोगों का क्या एक्सपीरियंस है। अगर आप सेम प्रोडक्ट जो है वो यूज़ करते हो ना तो आपको इतना असर नहीं होता। तो मैं जो है वो टाइम टू टाइम ना चेंज करती रहती हूँ। जस्ट मैं ये चेक करती हूँ कि एटलीस्ट फाइव टू टेन यूरो की रेंज में आए शैम्पू और कंडीशनर। इससे सस्ते जो होते हैं वो मेरे एक्सपीरियंस पे मुझे इतने अच्छे नहीं लगते हैं और वो बहुत ज़्यादा बालों को जो है वो ड्राई कर देते हैं। तो just comment from my side आप ये यूज़ कर सकते हो। बाकी वैरायटी के नाम पे ऑफ कोर्स जैसा मैंने आपको बताया there are lots lots lots. और अगर आपको नहीं पता होगा तो मैं आपको एक और बात बता देती हूँ, Germany में Germany का ब्रांड है नीविया। इंडिया में तो नीविया जो है वो हम सभी जानते हैं, नीविया के मॉइस्चराइजिंग क्रीम्स और पता नहीं हम लोग हर एक घर में होते हैं वो ब्लू कलर के, पर वो यहीं का ब्रांड है और उसकी भी बहुत सारी रेंज है जो मैंने बहुत बार ट्राई भी करी, बट मेरे को समहाउ वो इतना अच्छा नहीं लगा। I don't know for what reason, पर मुझे इतना अच्छा नहीं लगा। और इसके अलावा यहाँ पर और भी ऐसे products आते हैं जो एकदम केमिकल फ्री होते हैं, वेगान products आते हैं। केमिकल फ्री में वेलेडा करके एक ब्रांड है जो यहाँ के लोग, जो German लोग हैं वो बहुत प्रेफर करते हैं और समहाउ मुझे भी बहुत अच्छे लगते हैं, पर बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं तो इसलिए मैंने उन्हें कभी यूज़ नहीं किया। पर यू कैन ट्राई, अगर आपको एक स्पेसिफिक कोई इशू है स्किन में और आप चाहते हो कि आप केमिकल फ्री products यूज़ करो तो आप वेलेडा जो है वो एज ए ब्रांड यूज़ कर सकते हो। Other than that Korean products always works, जिसकी लिंक्स जो है वो मैं आपको छोड़ दूंगी, प्लस Discount code जिससे आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा। और ये वीडियो आपको कैसा लगा, ये मैं एक इंफॉर्मेटिव साइड में लेके आना चाहती थी जिसमें मैं आपको बताऊं कि यार बीइंग लाइक तीन साल में मेरा क्या एक्सपीरियंस रहा, मैंने बहुत सारे प्रोडक्ट्स जो हैं वो चेंज करे, मेकअप प्रोडक्ट्स चेंज करे। If you want to see makeup products तो प्लीज़ कमेंट, तो मैं नेक्स्ट टाइम वो भी आपके लिए लेके आऊँगी। और ये वीडियो कैसा लगा वो ज़रूर कमेंट करना and do not forget to like, share and subscribe and press the bell icon, because इस चैनल पे बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लड़कियों के लिए, लड़कों के लिए और सब लोगों के लिए आने वाले हैं। तो बाय बाय फॉर नाउ और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
और एक बात और मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ, हमने एक व्लॉगिंग चैनल स्टार्ट किया है जिसमें हम अपनी रॉ लाइफस्टाइल बताते हैं। वो वीडियोस भी देखना मत भूलना, बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत मज़ा आएगा आपको मेरी और दीपक की लाइफस्टाइल Germany में देखने के लिए। इसी के साथ मैं जाती हूँ और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Again do not forget to like, share and subscribe.